अपने वर्तमान को समझना है तो भूतकाल पर दृष्टि डालनी ही होगी। एक आधुनिक राष्ट्र के रूप में भारत के उदय की कहानी को जाने समझे बिना हम अपने वर्तमान को संपूर्णता में नहीं समझ सकते। अगर हमें संवैधानिक आदर्शों और मूल्यों को समझना है तो भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का गहराई से अध्ययन करना होगा। शासन संरचना को समझना तभी संभव होगा जब हम भारत में अंग्रेजी हुकूमत के दौर को पढ़ेंगे। मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों की जड़ें स्वाधीनता संग्राम को समझने पर ही नजर आएंगी। मीडिया की महत्ता को जानना है तो भारत के अतीत में जाना होगा। शिक्षा और जागरूकता के बिना सामाजिक बुराइयों से लड़ना कितना चुनौतीपूर्ण होता है, इसके लिए हमें 19वीं सदी के भारत पर नजर दौड़ानी होगी। सामाजिक सुधारों के लिए धार्मिक दासता से मुक्त होना पहली शर्त है। पाखंड से पैदा की गई मानसिक दासता से मुक्त हो पाना कितना मुश्किल होता है, यह जानने समझने के लिए भी आपको आधुनिक भारत के इतिहास के विभिन्न समाज सुधारकों और संस्थाओं से अवगत होना ही पड़ेगा। हम अपने पूर्वाग्रहों से मुक्त होने में पूरा जीवन गंवा देते हैं, उसी तरह एक देश भी दासता और गुलामी से मुक्त होने में पीढ़ियां खो देता है। देश की आज़ादी के लिए आत्मोत्सर्ग करने वाले अमर सेनानियों के जीवन से हम कितना कुछ सीख सकते हैं, इसके लिए आपको भारतीय स्वाधीनता आंदोलन पर लिखी हुई किताब पढ़नी होगी। केवल सपने लेने और विचार करने से परीक्षाओं में सफलता नहीं मिलती। किसी भी राष्ट्र का निर्माण अनेक तत्वों से मिलकर होता है। राजनीति दिशा देती है, भूगोल एक साथ आता है, प्रशासन एकता लाता है और आर्थिक तत्व अस्तित्व को बनाए रखने में महती भूमिका निभाते हैं। भारत के राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया को समझने के लिए आपको 1947 से 1970 तक की राजनीतिक, आर्थिक, प्रशासनिक और वैज्ञानिक उपलब्धियों को विस्तृत रूप से पढ़ने की आवश्यकता है। आशा है उपलब्धि हासिल करने के लिए आप ऐसा अवश्य करेंगे। नमस्कार दोस्तों, आरएएस की परीक्षा में सफलता की पूर्व शर्त है सिलेबस को संपूर्णता से समझना। आधुनिक भारत के इतिहास से संबद्ध ज्यादातर टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपको बाकी विषयों को समझने में भी काफी सहायता करेंगे। विशेष रूप से भारतीय संविधान और राजनीतिक व्यवस्था की सही समझ विकसित करने के लिए इस पार्ट को गंभीरता से पढ़ने की जरूरत है। वर्तमान वैज्ञानिक विकास और सामाजिक सुधार तथा जन सशक्तिकरण का मूल स्रोत है इतिहास का ये पार्ट। अभी से शुरुआत कर दो, बहुत ही आसान है और रुचिकर भी। हम आरएएस परीक्षा की तैयारी के लिए शुरुआत कर चुके हैं। मेरा आपसे अनुरोध है कि वैकेंसी डिक्लेयर होने से पहले आप सिलेबस का संपूर्णता से अध्ययन करने का प्रयास करें, ताकि ज्यों ही वैकेंसी आती हैं आप प्रभावी तरीके से अपने अध्ययन को रफ्तार दे सको, बेहतर तरीके से तैयारी कर सको, रणनीतिक कुशलता पैदा कर सको।
और आने वाली चुनौतियों से प्रभावी तरीके से निपट सको। सिलेबस ही वह हथियार है जिसको आप जितना ज़्यादा पैना करेंगे, आप परीक्षा में प्रभावी प्रदर्शन कर पाएंगे। आप मेरे साथ इस समय प्रीलिम्स का सिलेबस समझने की कोशिश कर रहे हैं। आगे आने वाले कुछ एपिसोड्स में हम सिलेबस को पूरी तरह समझ लेंगे, उसके बाद मुख्य परीक्षा का सिलेबस समझेंगे और उसके बाद करेंगे विस्तृत तैयारी।